नमस्कार, द न्यूज पथ के साथ मैं नरेंद्र बसंत, स्वागत है एक बार फिर से आपका अपने चैनल में। दर्शकों, आजकल बिहार में एक नया मामला चल रहा है कि आठ लाख रुपया दीजिए और सीधे ही आप एक शिक्षक बन जाइए। तो जिसके पास यदि आठ लाख रुपया नहीं है तो यदि आप बीएड भी कर लिए हैं या चाहे टीएटी भी काहे ना निकाल दिए हैं, आपको शिक्षक बनने का कोई भी चांस नहीं है। क्योंकि जिस तरीके से शिक्षा विभाग की लापरवाही कहेंगे, जिस तरीके से शिक्षा विभाग में लापरवाही हो रही है कि आठ लाख लेकर लोग जो है किस तरीके से धांधली कर रहे हैं, इस बात का जीता जागता उदाहरण है कि बिहार में दिन प्रतिदिन जो है जिस तरीके से शिक्षा धांधली में मामला निकल रहा है कि कोई बारह लाख देकर शिक्षक बन रहा है तो कोई आठ लाख आठ लाख मैक्सिमम बता रहे हैं। चलिए कितनों लाख देकर आप शिक्षक बन गए, लेकिन एक मेरा सवाल है कि सर मान लेते हैं आप आठ लाख लेकर बारह लाख लेकर आप शिक्षक बन जाते हैं, तो जो व्यक्ति आठ लाख देकर बारह लाख देकर शिक्षक बन रहा है वो फिर बच्चों को क्या पढ़ाएगा, ये बहुत बड़ा सवाल है। वो बच्चों को क्या सिखाएगा जो घूस पर बहाल हो रहा है, वो बच्चों को कुछ भी नहीं सिखा सकता है। इसका नतीजा यही होगा कि जैसे आप अन्य वीडियो वायरल देखते होंगे शिक्षकों का कि जो बड़े-बड़े जो मीडिया हाउस से जब जाती है उनके साथ, या चाहे क्षेत्रीय मीडिया भी अगर जा रही है और पूछ रही है तो कबूतर नहीं लिखने आ रहा है, ख नहीं लिखने आ रहा है, संख्या नहीं लिखने आ रहा है, जिसको पढ़ा भी नहीं आ रहा है, जिसको संज्ञा नहीं लिखने, लिखने आ रहा है, वैसे वैसे लोग जो है शिक्षा में बहाल हो रहे हैं और शिक्षक भर्ती में बहाल हो रहे हैं। और इसका सिर्फ एक ही वजह जानते क्या है, पैसा। लोग जो है लाखों रुपए देकर शिक्षक तो बन जा रहे हैं, लेकिन उन सारे बच्चों का भविष्य के जिम्मेदार कौन होगा जिसके साथ आप तो घूस पर हो गए हैं शिक्षक, लेकिन जब घूस पर आप शिक्षक बन ही गए हैं तो बच्चों को आप कैसे पढ़ाइएगा और उनको उनका भविष्य आप कैसे संवारिएगा, ये बहुत बड़ा सवाल है। भरसक आज के ज़माने में अगर हम कहें तो लोग अधिकतर जो है प्राइवेट स्कूल में बच्चों को पढ़ाना पसंद कर रहे हैं। तो आप जानते हैं कि प्राइवेट स्कूल में वही लोग पढ़ा रहे हैं जिसकी आर्थिक स्थिति ठीक है, बाकी जिसकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है वो क्या करे। अभी देश के आज भी आबादी जो है छियालीस परसेंट आबादी एक टाइम खाती है तो दूसरे टाइम के लिए उसे वेट करना पड़ता है, इंतजार करना पड़ता है, और कितने तो दम ही घोट जाता है। और आप कह रहे हैं सर हमने कि शिक्षा को बहुत ऊंचा किया है। लोग प्राइवेट में इसी इसीलिए लड़कों को भेज रहे हैं क्योंकि शिक्षा विभाग की लापरवाही के कारण ऐसे ऐसे भ्रष्ट और निकम्मे शिक्षक बहाल होते रहेंगे तो बिहार का शिक्षा का स्तर क्या होगा, वो आप अपने आसपास के स्कूलों में जाकर देख सकते हैं। जिस मास्टर साहब को आना है दस बजे, वह आते हैं बारह बजे, और रोज़ उनका कोई बहाना ही रहता है। और बहाना पूछे अरे सर पूछे मत, और पेमेंट जो है उनको समय से चाहिए। तो कतई ना कहीं ना कहीं ये जो सरकार है शिक्षकों को लेकर एक बहुत बड़ी भूल कर रही है और गलती कर रही है कि जो टीईटी पास किया है, जो बीएड कर लिया है, उसके पास अगर पैसा नहीं है, नॉट अलाउ. आप कितना ही टैलेंटेड क्यों ना हो, बिहार में अगर आपके पास पैसा है, घूस देने का पावर है, वो भी जानते हैं कितना, हज़ार में नहीं, दो तीन लाख तो कुछ नहीं, अरे दो तीन लाख तो नॉर्मल अधिकारी खा जाएंगे, और शिक्षा पदाधिकारी को भी तो अच्छा खासा माल चाहिए ना। और शिक्षा पदाधिकारी से ऊपर भी जो पदाधिकारी बैठे हैं वो भी मोटी रकम खींचते हैं, और इसका पूरा का पूरा जिम्मेदार जो है भारत का सिस्टम व्यवस्था है, और खासकर बिहार का हम बात कर लिया। बिहार में अगर कुछ भी शिक्षा व्यवस्था में अगर गड़बड़ी हुआ है ना नीतीश जी, तो आप कहते हैं ना कि हमने बेटी पढ़ाओ बेटी पढ़ाओ योजना जो नरेंद्र मोदी लेकर आए थे उसको अपने बिहार लेवल पर सही जमीन जमीनी लेवल पर लागू करेंगे, लेकिन जब आप गलत शिक्षकों का चुनाव करेंगे और घूस लेकर शिक्षक को बहाल करेंगे तो फिर वो बच्चा लोगों का कैसे भविष्य संवरेगा, ये बहुत बड़ा सवाल है। बाकी इसी तरीके से बेबाक और स्वतंत्र पत्रकारिता के लिए हमारे चैनल द न्यूज़ पथ को subscribe करना ना भूलिए। अच्छा लगे तो शेयर करिए और इसी तरीके से सरकार के पोल खोलने के लिए देखते रहिए हमारा चैनल। बहुत बहुत धन्यवाद।